नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल पे स्वागत है। आज मैं बात करने जा रहा हूँ जो HPTET के एग्ज़ाम निकले हुए हैं, जो HPTET जून के लिए जो निकला हुआ फॉर्म, उसको आप कैसे खुद ऑनलाइन अपने फ़ोन से भर सकते हो, कहीं आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। तो आज मेरे साथ इस वीडियो में बने रहें, वीडियो को एंड तक देखें। मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने फ़ोन से खुद भर सकते हैं HPTET का एग्ज़ाम। हर एग्ज़ाम में मैं बताता रहता हूँ कि कैसे आप खुद भर सकते हो एग्ज़ाम्स को। तो मेरे बताने का मतलब यही होता है कि आप एटलीस्ट हंड्रेड या वन फिफ्टी रुपीज़ सेव कर सकते हो खुद फॉर्म भर के, क्योंकि इतना तो साइबर कैफ़े वाले चार्ज कर लेते हैं। तो सिंपल स्टेप्स होते हैं, उनको फॉलो करोगे आप तो ईजिली अपना फॉर्म भर सकते हो खुद। तो मेरे साथ बने रहे, वीडियो को एंड तक देखें। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब के साथ में बेल आइकन पे बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको मेरे अपकमिंग वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और शेयर शेयर ज़रूर करें फ्रेंड्स के बीच में ताकि उनको भी इसका बेनिफिट मिल सके, वो भी अपना फॉर्म खुद भर सके। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपने कोई भी अपना ब्राउज़र खोलना है और मैं रेकमेंड करूँगा क्रोम ब्राउज़र, क्योंकि जब भी आपने पेमेंट करनी होती है तो Chrome browser is the best browser, ठीक है। कोई भी जो लोकल या ऐसे कुछ ऐप्स होती हैं, ऐसे कुछ ब्राउज़र्स आते हैं, उनको आप ना यूज़ करें। क्रोम ब्राउज़र बेस्ट ब्राउज़र है जो कि गूगल का है, तो इसको यूज़ करें, बेस्ट और सेफ़ रहेगा, ठीक है। तो आपने सिंपली क्या करना है, गूगल में जाके सिंपली आपने सर्च करना है HPTET लिंक। जैसे आप HPTET भी करते हो तब भी हो जाएगा, HPTET लिंक करोगे जैसे ही तो आपको पास इस तरह से साइट खुल के आ जाएगी hpbose की। तो सिंपली आपने जो फर्स्ट साइट खुल के आ रही है HPTET JUNE 2020, इस पर आपने क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो इस तरह से Himachal Pradesh school board of school education की साइट खुल के आ जाएगी आपके पास और टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट जून 2020 आपके पास आ जाएगा। आपका कोई भी स्ट्रीम होगा, सिंपल यहीं से आपने फॉर्म भरना है और आपको यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस दे रखी हैं, इन इंस्ट्रक्शंस को एक बार पढ़ लीजिए ध्यान से कि क्या क्या आपने पढ़ना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपने name, father name, mother name, date of birth अपने सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग भरनी है। और नेक्स्ट जो फ़ीस है वो 800 है जनरल कैटेगरी के लिए और 500 O B C, S T S C के लिए रहेगी। और इसकी लास्ट डेट है 6 जुलाई। 6 जुलाई से पहले पहले आप अप्लाई कर सकते हो विदाउट लेट फ़ीस। और इस तरह से इंस्ट्रक्शंस आप देख सकते हो यहाँ पे। तो जब भी फॉर्म भरें तो इंस्ट्रक्शंस ध्यान से पढ़ने के बाद ही फॉर्म भरें। और एक चीज़ इसमें ये होती है कि मोस्ट ऑफ टाइम्स आपको ये कंप्लेंट आएगी कि आपकी जो फ़ोटो का साइज़ होता है, जो एम बी होती है उसकी, सॉरी, जो उसकी डाट साइज़ होता है वो आप नहीं कर पाते हो, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे इन्होंने फ़ोटो के लिए 15 से 20 के बी बोला हुआ है और सिग्नेचर के लिए 10 टू 15 के बी बोला हुआ है। तो इसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया हुआ कि how to resize the पिक्स और सिग्नेचर्स, तो वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उसका लिंक आप वहाँ से देख के यूज़ कर सकते हो। विद इन फाइव सेकेंड्स में आप अपनी फ़ोटो को रिसाइज़ कर सकते हो और जितनी आप साइज़ करना चाहो उतनी कर सकते हो। तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आप उसको रिसाइज़ कर सकते हो। तो इस तरह से आपको कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। और पेमेंट के लिए ऑनलाइन पेमेंट करनी होगी तो आपके पास एस बी आई या जो भी आपके पास कार्ड है उसके थ्रू आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हो। तो आप देख सकते हो आपने सिंपली इस पर आना है और नेक्स्ट स्टेप मैं बताता हूँ, आपने यहाँ पे क्लिक करना है, ध्यान दें यहाँ पे क्लिक करना है, अदरवाइज़ आपका कोई भी लिंक जो होगा क्लिक नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो आपने सिंपली उस पर टिक करना है टर्म एंड कंडीशंस पे, और जैसे आप खुल के आते हो आपके पास इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे फर्स्टली आपने आधार कार्ड नंबर डालना है, उसके बाद अपना सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है। आपके पास सब्जेक्ट यहाँ पे दे रखे हैं, ध्यान रखें कि सब्जेक्ट ध्यान से ही सिलेक्ट करें, ठीक है। और नेम ऑफ कैंडिडेट्स आएगा, फादर नेम आएगा, मदर नेम आएगा, कैटेगरी आएगी, सब कैटेगरी आएगी, कॉन्टैक्ट नंबर डालना है, ईमेल आईडी डालनी है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, अपना जेंडर डालना है और यहाँ पे अपनी डिटेल डालनी है कि पहले आप एग्जामिनेशन में बैठे हो कि नहीं बैठे हो, नेशनलिटी डालनी है, मेलिंग एड्रेस डालना है, अपना जो आपका एड्रेस रहता है पिन कोड डालना है। और यहाँ पे देख सकते हो revenue sub district sub division to which belong, यहाँ पे अपने यहाँ पे आप रहते हो वहाँ के डालने हैं। और यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर के लिए तो यहाँ पे आप चेंज कर सकते हो, जो आप सेंटर के लिए डिस्ट्रिक्ट जिस डिस्ट्रिक्ट में आप एग्ज़ाम देना चाहते हो वहाँ पे फिल करोगे और रेवेन्यू सब डिवीज़न उसी का फिल करोगे, यहाँ पे आप एग्ज़ाम देना चाहते हो, ठीक है। जैसे कि मान लो मैं कांगड़ा का हूँ तो मैं हमीरपुर में टेस्ट देना चाहता हूँ तो मैं वहीं का डिस्ट्रिक्ट फिल करूँगा और वहीं का रेवेन्यू सब डिवीज़न सेलेक्ट करूँगा ताकि मेरा टेस्ट हमीरपुर में ही आए, ठीक है। तो आप कहीं के भी हो, अपनी जहाँ पे आप रह रहे हो उस डिस्ट्रिक्ट में आप अपना टेस्ट करवा सकते हो। तो जैसे आप सेव करोगे उसके बाद आपको फ़ोटो अपलोड करने को बोलेगा। फ़ोटो अपलोड करने के बाद नेक्स्ट जो प्रोविज़न रहेगा उसमें अपने पेमेंट करनी है और पेमेंट करने के बाद आपके पास रिसिप्ट आ जाएगी, उसको आपने संभाल के रखना है। तो ये इजी सा फॉर्मेट है और इस तरह से आप अपना फॉर्म भर सकते हो। अगर फिर भी आपको कोई दिक्कत आती है या कोई प्रॉब्लम आ रही है, और ध्यान रखें फॉर्म को ज़्यादातर ट्राई करें शाम के टाइम, मतलब कि सात आठ बजे के बाद में रात में ट्राई करें या मॉर्निंग में छः बजे से पहले ट्राई करें, क्योंकि हो सकता है दिन के टाइम पे आपको ये दिक्कत करे। कोई मोस्ट ऑफ टाइम्स ये होता है कि सर्वर इनका जो है वो बिजी चल जाता है, साइट को बार बार रीलोड करते रहते हैं, ठीक है। तो आप क्या करें, शाम के टाइम या मॉर्निंग में चार पाँच बजे फिल कर दें तो आपका फॉर्म ईजिली फिल हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपना फॉर्म खुद फिल कर सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करके जरूर बताएं अगर कोई आपको प्रॉब्लम है। Thank you.